Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे ग्रुप डी से जुड़े तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। सबसे पहले तो रैंक आईक्यू ने एक डाटा जारी किया है टॉपर्स का, वो डाटा हम लोग देखेंगे और वहाँ से क्या कंक्लूजन निकलता है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। दूसरा, यहाँ पर NTPC के लेवल फाइव के कट ऑफ के साथ काफ़ी लोग जो है ग्रुप डी का कंपैरिजन कर रहे हैं। तो हालांकि मैंने पहले भी इसके रिगार्डिंग वीडियो बनाया था, लेकिन आज मैं आपको तथ्यों के माध्यम से फिर से क्लियर करूंगा कि NTPC से ग्रुप डी की तुलना कितनी हद तक सही है। और तीसरा, हम लोग बात करेंगे ग्रुप डी के Fee Refund Notice के बारे में। तो आपको वीडियो कंप्लीट देखना है, छोटा सा वीडियो रहने वाला है हमेशा की तरह। और चैनल को अभी तक आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसे ही ऑथेंटिक अपडेट्स पाने के लिए। फ्रेंड्स, अगर आप फ्यूचर में आने वाली एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो अभी से मैथमेटिक्स और रीजनिंग को प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि डे बाय डे आपका जो कंपटीशन है वो टफ होता जा रहा है। यहाँ पर दो बुक मैं आपको रिकमेंड करूंगा किरण पब्लिकेशन की, ये वाली मैथमेटिक्स की बुक है और ये वाली रीजनिंग की बुक है। सबसे बड़ा बेनिफिट यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको ईजी लेवल, मॉडरेट लेवल और टिपिकल लेवल के क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। 1996 से लेकर अभी तक जितने भी एग्जाम्स हुए हैं रेलवे के, चाहे वो ग्रुप डी है, NTPC है, कांस्टेबल है, लोको पायलट है, सभी के क्वेश्चन आपको इन मात्र दो बुक में मिल जाएंगे, रीजनिंग और मैथमेटिक्स के। तो ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाली है। अगर आप फ्यूचर वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो इनसे अभी आप मैथमेटिक्स और रीजनिंग की तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। ये बुक आपके आसपास बुक स्टॉल पर ईजिली अवेलेबल रहती है। बाकी आप लोग फ्लिपकार्ट और अमेजॉन से भी इसको परचेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं रैंक आईक्यू के डाटा के बारे में। देखो, रैंक आईक्यू ने एक पूरा पाँच छः पेज का पीडीएफ जो है वो जारी किया है। इसमें शिफ्ट वाइज इन्होंने आ, ये डाटा जारी किया है कि शिफ्ट में जो टॉपर हैं उसके मार्क्स कितने हैं, एवरेज मार्क्स कितने आ रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये कंप्लीट पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर लीजिए। अब देखो इन्होंने क्या चीज़ें यहाँ पे जारी की है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर इन्होंने लिखा है शिफ्ट, जैसे एक नौ दो हज़ार बाईस की जो शिफ्ट थी बारह पैंतालीस से दो पंद्रह वाली, उसमें इन्होंने बताया है कि सोलह सौ सैंतालीस स्टूडेंट ने इनके पास अपने मार्क्स शेयर किए हैं, अपने रो मार्क्स शेयर किए हैं। उसके आधार पर इन्होंने निकाला है टॉपर, यानी कि उस शिफ्ट में जो टॉपर था उसके तिरासी मार्क्स हैं और जो एवरेज मार्क्स निकल रहे हैं इन सभी के सोलह सौ सैंतालीस स्टूडेंट के जो एवरेज मार्क्स निकल रहे हैं वो निकल रहे हैं सैंतालीस नंबर, ठीक है। और ये ऐसे ही पूरा डाटा इन्होंने जारी किया है शिफ्ट वाइज। ये मैं सिर्फ आपको एक ही पेज दिखा रहा हूँ, ऐसे सात आठ पेज हैं, बहुत सारा डाटा इनके पास है। देखो, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि रैंक आईक्यू के पास जो डाटा है उस डाटा को हम सही मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास जो स्टूडेंट अपना डाटा दे रहे हैं वो अपने रॉ मार्क्स तो करेक्ट ही बता रहे होंगे, लेकिन जो ये फाइनल स्कोर आपको बता रहे थे कि आपका जो परसेंटाइल स्कोर है वो इतना बनेगा, उस पर आप यकीन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो कंप्लीट डाटा के आधार पर ही निकलता है और कंप्लीट डाटा रेलवे के पास है, ठीक है ना। ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी। अब यही बात मैं फिर से कह रहा हूँ कि जो ये आपको परसेंटाइल स्कोर अगर बता रहे हैं तो उस पर आप यकीन ज़्यादा नहीं कर सकते, क्योंकि इनके पास सभी स्टूडेंट का डाटा नहीं है। लेकिन यहाँ पर ये जो डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, जो रॉ चीज़ें आपके सामने पेश कर रहे हैं वो कुछ हद तक सही हो सकती है। जैसे यहाँ पर ये सोलह स्टूडेंट ने अपने रॉ मार्क्स यहाँ पर शेयर किए, तो वहाँ से इन्होंने टॉपर निकाला 83। अब देखो टॉपर कौन होता है, टॉपर एक स्टूडेंट होता है, 83 यहाँ पर टॉपर है, बाकी स्टूडेंट के मार्क्स इससे नीचे है, एवरेज निकल रहा है 47, यानी कि ज़्यादा स्टूडेंट के जो मार्क्स है ना वो 47 की रेंज में है या इससे थोड़े बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको ये आइडिया लग जाएगा कि जो रॉ मार्क्स है ना, जिसको लेकर काफ़ी स्टूडेंट परेशान है कि रॉ मार्क्स मेरे ही कम है बाकी लोगों के कम नहीं है, काफ़ी स्टूडेंट के रॉ मार्क्स कम ही है। हालांकि अब इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैंने आपको पहले भी बताया है 40, 45, 50 वाले स्टूडेंट भी अगर पीईटी की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं उनको नुकसान झेलना पड़ सकता है, ठीक है। बाकी आप लोग खुद समझदार है, ये पीडीएफ मैं टेलीग्राम में दे दूंगा, आप जाके देख लेना। अब बात करते हैं दूसरे टॉपिक की, NTPC की जो लेवल 5 की कट ऑफ है उससे काफ़ी लोग ग्रुप डी की तुलना कर रहे हैं कि ऐसे ही जो है ग्रुप डी की भी कट ऑफ जाएगी। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं NTPC ग्रुप डी का डायरेक्ट कोई कंपैरिजन नहीं बनता है। NTPC में नंबर ऑफ वैकेंसी कम थी, स्टूडेंट की क्वालिटी भी अच्छी थी, लेवल वाइज कट ऑफ था, तो काफ़ी चीज़ें यहाँ पर वेरी करती हैं। ग्रुप डी में ऐसा कुछ नहीं है। दूसरा देखो एक चीज़ आपको देखनी होगी, अगर एक दो जोन को छोड़ दिया जाए तो NTPC में भी जो आपका कट ऑफ है वो इतना ज़्यादा भी हाई नहीं है कि आप उसको ग्रुप डी से इस तरह से कंपेयर करें कि ग्रुप डी का भी हाई जाएगा। अगर आप ऑन एन एवरेज निकालेंगे तो 60, 65, 70%, ठीक है ना, मैक्सिमम 70% तक जा रहा है, बाकी 60, 65% तक का ही एवरेज आ रहा है। तो देखो यहाँ पर NTPC से पहली बात तो कोई कंपैरिजन नहीं बनता है, और अगर आप कंपैरिजन करेंगे भी तो अगर NTPC में 60% कट ऑफ जा रहा है तो ग्रुप डी में उससे थोड़ा बहुत नीचे ही रहेगा। इसके बहुत सारे कारण मैं प्रीवियसली आपको बता चुका हूँ। तो NTPC से ग्रुप डी का कंपैरिजन करना बिल्कुल भी मेरे अकॉर्डिंग सही नहीं है और इसकी वजह से ग्रुप डी वाले जो स्टूडेंट हैं उनको घबराने की भी कोई आवश्यकता नहीं है। बात करते हैं group D fee refund notice के बारे में। काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो फाइनेंशियली वीक होते हैं, देखो उनके लिए दो सौ ढाई सौ रुपये भी बहुत बड़ी बात होती है। तो काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि सर फी रिफंड कब होगा, और आज ही मुझे एक सब्सक्राइबर ने ये मेरे को एक वायरल नोटिस सेंड किया है और इन्होंने पूछा है कि सर क्या इसकी सच्चाई है। वैसे तो देखो जो चीज़ें सच होती है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर आती हैं, तो इसको पढ़ के सुनाऊँ, मैं आपका टाइम वेस्ट करूँ, ऐसी मेरी कोई मंशा नहीं है। तो ये नोटिस पूरी तरह से फेक है, किसी वेबसाइट पर ऐसा कोई नोटिस नहीं आया है। बेसिकली इसमें फी रिफंड के बारे में कहा गया है कि अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स और अपडेट कर दीजिए। देखो ऐसे नोटिस आते रहते हैं, बनते रहते हैं, वायरल होते रहते हैं, ये पूरी तरह से फेक है। बाकी हम बात करते हैं कि भाई आपका फी रिफंड कब तक होगा, तो देखो फी रिफंड का कोई फिक्स टाइम नहीं है और आई थिंक NTPC का तो फी रिफंड हो चुका है, तो ग्रुप डी का भी हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी ये कुछ अपडेट्स थे ग्रुप डी एग्जाम के रिगार्डिंग। बाकी आपकी कोई राय, कोई सुझाव या फिर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।